बोल रहे हैं, ओ दीदी ओ दीदी। तो ममता बनर्जी भी अगर उलट के जवाब देती, ओ चाचा, ओ फेंकू चाचा, क्या हाल है? तो कैसा लगता? देश का गृह मंत्री पांचों राज्य में चुनाव में व्यस्त है, देश का शिक्षा मंत्री वहां व्यस्त है, देश का रेल मंत्री वहां व्यस्त है, देश का कृषि मंत्री bengal में व्यस्त है। सरकार दिल्ली में है कहाँ कि मैं किससे बात करूंगा जाकर? देखिए, ये सरकार पूरे तरीके से अवसरवादी हो चुकी है। ये सरकार देश के आम लोगों को भूखे मारना चाहती है। सरकार कोरोना को एक अवसर बना चुकी है। जहां चुनाव होगा वहां कोरोना नहीं जाएगा, लेकिन जहां पर लोग दूसरे राज्यों से कमाने के लिए जाएंगे वहां कोरोना के नाम पे उनको भगाया जाएगा। जब किसान अपने हक और अधिकार को लेकर आंदोलन करेगा तो उसको आंदोलन बंद कराने के लिए कोरोना का बहाना बनाएंगे। लेकिन पांच राज्यों में देश का प्रधानमंत्री, गृह मंत्री और तमाम लोग खुली बिना मास्क को जाकर रैलियां कर रहे हैं, हजारों हजार की संख्या में रोड शो कर रहे हैं। मैं पूछना चाहता हूं, क्या वहां पर कोरोना नहीं फैल रहा है? ये मोदी जी, दुर्भाग्य इस बात का है कि हमारे प्रधानमंत्री जी कहते हैं कि कोरोना अभी खत्म नहीं हुआ है, दो गज दूरी, मास्क है जरूरी, लेकिन bengal पहुंचते हैं तो ये अप्लाई नहीं करते हैं, ये भूल जाते हैं कि हम मास्क पहनेंगे और दो गज दूरी रखेंगे। देखिए, ये सरकार पूरे तरीके से अवसरवादी हो चुकी है। ये सरकार देश के आम लोगों को भूखे मारना चाहती है। मुंबई मजदूर छः महीना घर पे बैठने के बाद दिल्ली मुंबई कमाने के लिए आए तो पुनः उनको कोरोना के नाम पे भगाया जा रहा है। मैं मोदी जी से पूछना चाहता हूं, अगर वास्तविक रूप से कोरोना है तो सिनेमा हॉल को बंद कीजिए, चुनाव को बंद कीजिए। चुनाव की क्या जरूरत है वहाँ? और एक और बात, दारू बियर बार खुला हुआ है, भट्टियाँ खुली हुई हैं, लेकिन स्कूल नहीं खुलेंगे। ये सरकार की साजिश देखिए, सरकार ये आम देश के आम नागरिकों को नशेड़ी बनाना चाहती है, लेकिन शिक्षा नहीं देना चाहती है। ये सरकार की नीति और नियत दोनों ही गंदी है, इसलिए सरकार को उखाड़ना होगा, तभी हमारा जाकर देश बचेगा।
कहाँ सरकार उखड़ रही है? वो तो कह रहे हैं 200 प्लस वहाँ पे bengal में भी जीत कर आने वाले हैं।
ओ, ये तो ये तो सरकार कह रही थी कि bengal में भी, ए, सरकार कह रही थी दिल्ली में भी हम चुनाव जीत रह जाएंगे, लेकिन दिल्ली में क्या हुआ? देश का गृह मंत्री गली गली घूमा, पर्चा मांगा, लेकिन दिल्ली की जनता ने उसको वोट देने का नहीं काम किया। पंजाब में नगर निकाय का चुनाव हुआ, वहां पर भी भारतीय जनता पार्टी हारी। तो आप देखते रह जाइए, bengal, असम, तमिलनाडु और तमाम पांचों राज्य में भारतीय जनता पार्टी चुनाव हारेगी, तब जाके घमंड टूटेगा।
हैक कर ली क्या?
नहीं, इसलिए हर कह रहे हैं कि सरकार की जो नीति और नियत है दोनों गंदी है।
क्या आप हारने हारने की एकदम
और किस आधार पर ये, एक और बात सुनिए, किस आधार पे वोट मांगेंगे मोदी जी?
ईवीएम भी हैंग करेंगे।
सात साल में जिन्होंने काम किया उसके नाम पे वोट नहीं मांग रहे हैं, बोल रहे हैं ओ दीदी ओ दीदी। तो अब ममता बनर्जी भी अगर उलट के जवाब देती, ओ चाचा, ओ फेंकू चाचा, क्या हाल है, तो कैसा लगता। देश के प्रधानमंत्री जी, आप अपने गरिमा को धूमिल मत कीजिए। आप देश के आम नागरिकों ने इसलिए आपको देश का प्रधानमंत्री बनाया था कि युवाओं को रोजगार देंगे, महिलाओं को सुरक्षा देंगे, देश के किसानों को, अन्नदाताओं को आय दोगुनी करेंगे, उसकी मंडी व्यवस्था करेंगे, उनकी फसलों की कीमत दोगुनी करेंगे, इसलिए आपने वोट दिया था। लेकिन आप प्रधानमंत्री बनते ही देश के युवाओं को रोजगार के लिए सड़क पर लाने का काम किया। देश का अन्नदाता चार महीने से सड़क पर है, लेकिन सुनने को तैयार नहीं है। आप देखते रह जाइए, ये सरकार पूरे तरीके से मुंह से गाज फेंक चुकी है। ये सरकार पूरे तरीके से जो मतलब किसानों से झुमिल हो चुकी है। आप देखिए, तीन तारीख को दिल्ली ये सरकार पहुंचेगी और जो किसान गेहूं काटने के लिए घर गए हैं वो भी तीन तारीख को बॉर्डर पे पहुंच जाएंगे। तब किसानों से और सरकार से बैठक होगी, तब जाकर हमारा मांग पूरी होगा, नहीं होगा तो इसी तरीके से आंदोलन चलेगा।
bengal और आसाम में लगातार ईवीएम पकड़ी गई, बीजेपी के नेताओं के गाड़ियों में पकड़ी गई, कैसे देखते हैं ये सारी चीजें?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी पहले हिंदू मुस्लिम करेगी, फिर भी देश की जनता नहीं मानेगी तो वह क्या करेगी, बूथ को कैप्चर करने का काम करेगी। उससे भी अगर चुनाव नहीं जीतती है तो ईवीएम हैक करने का काम करेगी। अगर ईवीएम हैक भी नहीं हुआ तो कानून लाकर देश के राज्य के मुख्यमंत्री को पावर छीनने का काम करेगी। दुर्भाग्य इस बात का है कि हमारा चुनाव आयोग हाथ में हाथ डालकर अभी बैठा हुआ है और भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी के गाड़ी से ईवीएम पकड़ा जाता है, लेकिन उसका नॉमिनेशन कैंसिल नहीं हो जाता है।
वो तो कह रहे गलती से उनके गाड़ी थी, उनको पता नहीं था कि बीजेपी के नेता की गाड़ी।
अरे भाई, दूध को अगर बिल्ली को रखवाली करने के लिए दीजिएगा तो दूध बचेगा।
हाँ हाँ, मुंह तो घेरेंगे नहीं।
ये चुनाव आयोग किसके इशारे पे काम कर रहा है? ये लोकतंत्र में ये न्यूट्रल लोग हैं चुनाव आयोग, लेकिन ये चुनाव आयोग भारतीय जनता पार्टी को फायदा पहुंचाने का काम कर रही है। आप देख लीजिए, bengal में, असम में, तमाम राज्यों में चुनाव चुनाव हो रहा है, लेकिन ईवीएम हैक होने का काम किया जा रहा है, ईवीएम चुराया जा रहा है, लेकिन चुनाव आयोग अपने हाथ पे हाथ डालकर बैठा हुआ। ये दुर्भाग्य है, लोकतंत्र के लिए, संविधान के लिए ये खतरा हो चुका है। ये सोचने की जरूरत है देश की जनता को।
नरेंद्र सिंह तोमर कह रहे हैं कि किसान नेता को चाहिए कि आकर बातचीत करें और जो यहाँ पर महिला, बुजुर्ग और बच्चे हैं उन्हें घर भेज दें, क्योंकि कोरोना का प्रकोप भी बढ़ रहा है।
एक बात बताइए ना, सरकार है कहाँ दिल्ली में? देश का प्रधानमंत्री bengal, असम, तमिलनाडु और पांचों राज्यों में है। देश का गृह मंत्री पांचों राज्य में चुनाव में व्यस्त है। देश का शिक्षा मंत्री वहां व्यस्त है। देश का रेल मंत्री वहां व्यस्त है। देश का कृषि मंत्री bengal में व्यस्त है। सरकार दिल्ली में है कहाँ कि मैं किससे बात करूंगा जाकर? तीन तारीख को सरकार आएगी तो बैठक होगा। और एक बात सुन लीजिए, ये सरकार की सोची समझी साजिश है कि बच्चे चले जाएं, महिलाएं चले जाएं, बूढ़े चले जाएं। तो परिवार में क्या होता है, महिला, पुरुष, बच्चा और बूढ़े, जब तीन लोग चले जाएंगे तो हम जैसे अकेले बचेंगे युवा। सरकार आएगी मारकर बॉर्डर खाली कर देगी। मोदी जी बहुत बेवकूफ बना लिए, हम लोग बेवकूफ बनने वाले नहीं हैं। हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, महिला, पुरुष, बूढ़ा, जवान, सब लोग मिलकर ये सरकार को उखाड़ फेंकने का काम करेंगे, क्योंकि ये सरकार ना ही युवाओं के हक में काम कर रही है, ना महिलाओं के हक में काम कर रही है, ना किसानों के हक में काम कर रही है। एक मीडिया चैनल है, आज तक चैनल की एंकर अंजना कश्यप स्टूडियो में बैठ के कह रही है कि किसान राजनीति कर रहा है और जो ये युवा लड़के बोल रहे हैं ये नेतागिरी चमकाने के लिए आए हैं। एक बात मैं पूछना चाहता हूं आपसे, अंजना ओम कश्यप, मैं पूछना चाहता हूं, अगर मैं किसानों के पक्ष में बोलता हूं, किसानों के हक और अधिकार के लिए लड़ता हूं, तो किसान हमको क्या देगा, क्या देगा? लेकिन मोदी जी का कल से मैं तारीफ करने लगूं, मोदी जी का चापलूसी करने लगूं, तो मोदी जी हमको एमएलसी बना देगा। लेकिन हमारे दिल में दिल है, इसलिए इस किसानों के साथ खड़े हैं। हमारे अंदर नमक हरामी नहीं है, किसानों का अनाज खाए हैं, इसलिए किसानों के साथ खड़े हैं और मरते दम तक किसानों के साथ खड़े रहेंगे। किसानों को गोलियां लगेगी तो सबसे पहले हम जैसे युवाओं को सीने पे गोलियां रख दे, रोक लेंगे, लेकिन हमारे बुजुर्गों को गोली लगने नहीं देंगे। सुन लीजिए,
आप बीच में कैसे कह रहे हो कि यहाँ पे जब बूढ़े बच्चे और महिलाओं को अगर भेज दिया जाएगा तो आप पर लाठी लाठी चार्ज हो जाएगी?
आपने 28, 27 और 28 जनवरी को देखा होगा, यहीं पर भारतीय जनता पार्टी का मुख्यमंत्री आदित्यनाथ योगी अपने पुलिस को भेजकर किसान जब 26 जनवरी का आंदोलन हुआ था बदनाम कर दिए थे, तो कुछ किसान घर चले गए थे डर के मारे कि ये सरकार हमको फंसाने का काम कर रही है। तब कम भीड़ देखकर बॉर्डर को खाली करवाने का काम किया था। अगर यहाँ से चले जाएंगे तो फिर वही दोहरी अपनाकर बॉर्डर को खाली करवाने का काम करेगी। लेकिन यह सरकार का भूल है, यह बॉर्डर तभी खाली होगा जब हमारी मांग पूरी हो जाएगी, क्योंकि दशरथ मांझी ने कहा था जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं, जब तक हमारा हक और अधिकार नहीं मिलेगा तब तक हमारा आंदोलन जारी रहेगा।
अरे हम हम दशरथ मांझी हैं, हमारे बगल में बहन बैठी हुई है, ये दशरथ मांझी हैं, ये अंबेडकर साहब हैं। एक बात सुन लीजिए, हमने इस बॉर्डर पे होली मनाया है तो हम ईद भी मनाएंगे। यहाँ स्वतंत्र दिवस मनाए हैं तो यहाँ गणतंत्र दिवस भी मनाने का काम करेंगे। और 14 तारीख को बाबा भीमराव अंबेडकर साहब का जयंती भी मनाने का काम करेंगे, जिन्होंने संविधान बनाया था। और ये सरकार देखिए ना, झुकेगी सरकार। बिल्कुल आपने बहुत अच्छी बात कही। 2024 में चुनाव है लोकसभा का, यहीं से चुनाव करेंगे और यह गूंगी बहरी सरकार को उखाड़ फेंकने का काम करेंगे। उत्तर प्रदेश में भी 22 तारीख बाईस दो हज़ार बाईस में चुनाव है,
चुनाव चाहे अट्ठारह में हो चाहे चौबीस में, वोट तो ईवीएम से ही दोगे।
वोट देंगे बिल्कुल।
हाँ, तो फिर ईवीएम पे सवाल क्यों उठा?
नहीं देखिए, सवाल इसलिए उठ रहा है कि ये सरकार ईवीएम हैक होता है, लेकिन ये सरकार पूरे तरीके से जहां उसको वोट नहीं दे रही है जनता, चुनाव हैक, ईवीएम हैक करने का काम कर रही है। असम में आपने देखा होगा कि असम में दे bengal और असम के जनता ने भारतीय जनता पार्टी को वोट नहीं दे रही थी कि उसके प्रत्याशी के गाड़ी में ईवीएम मिला। क्यों मिला?
वो तो टीएमसी के भी मिला, टीएमसी के विधायक के घर भी मिला है।
आप बीजेपी की कार टीएमसी के तो घरों में मिला है।
कौन, कौन बोल दिया?
टीएमसी के घरों में ईवीएम मिला है।
अरे देखिए सुनिए, ये लग रहा है कि भारतीय जनता पार्टी के Godi Media ने दिखाया था, लेकिन ये सच्चाई नहीं था। लेकिन असम में भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट प्रत्याशी के गाड़ी में मिला, पूरे देश के लोगों ने देखा।
बीजेपी के आदमी के उसमें मिला।
लेकिन एक बात दुर्भाग्य भी है, एक दुर्भाग्य यह भी है कि चुनाव आयोग अभी भी उसका नॉमिनेशन कैंसिल नहीं किया। कोई नॉमिनेशन कैंसिल करना चाहिए और उस प्रत्याशी का जमाना उसको ए, केस भी बुक नहीं नहीं केस भी बुक होना चाहिए।
जमानत जब्त होनी चाहिए।
नरसिम्हा सरस्वती के बयान को कैसे देखते हो, जो लगातार एक विवादित बयान देते चले जा रहे हैं? उन्होंने इससे पहले कहा था कि एपीजे अब्दुल कलाम जिहादी मानसिकता के हैं, उसके बाद पैगंबर साहब को भी उन्होंने कहा कि ये बलात्कारी थे, ना जाने किन किन।
एक बात सुन लीजिए, मैंने पहले भी एक भोजपुरी से बात कहा था, कहानी है, एक भोजपुरी कहावत है, यार के गुस्सा भतार पर निकाल रहे हैं। वही हाल ये सरकार करने जा रही है। kisan andolan को भटकाने के लिए दंगा फसाद कराना चाहती है, हिंदू मुस्लिम करवाना चाहती है। इसलिए दासना के मंदिर में नरसिंह से मोहम्मद साहब के अपमान करवा रही है और उससे गालियां दिलवा रही है कि लोग हिंदू मुस्लिम दंगा फसाद हो जाएं और आंदोलन को खाली कर देंगे। लेकिन एक बात सुन लें, हिंदू मुस्लिम बैकवर्ड फॉरवर्ड पे ये आंदोलन टूटने वाला नहीं है। आंदोलन तब तक जारी रहेगा तब तक हमारा मांग पूरी नहीं हो जाता।
If you like our channel, please subscribe, and to get notifications about news, please click the bell icon.